ये स्टुडेंट वैलकम बैक टो यूर ओनलाइन क्लासेस लास्ट वाले वीडियो में हमने आपको एक्सरसाइज 1D का क्वेस्टन मर 1,2,13 सॉल्व करके और समझा करके देटेल में समझाये था इस वाले वीडियो में हम क्वेस्टन मर 14 टू आगे जितने भी क्वेस्टन से उनको सॉल्व करना को समझायेंगे है ना उसका एंसर कॉंसेट के साथ आपको बताएंगे यह लिए क्वेस्टन मर 14 देखते हैं तो हम इस वाले व्यडियो में बाते हैं यह पर हमसे बोला है कौन से स्टेटमेंट सही है माइनस 11 ग्रेटर माइनस से या फिर या फिर माइनस 11 और माइनस 8 को diese र資 नहीं चाहverständा तो compare थो दो नूंबर से कापस में किया ही जा सकता है चाय वो fraction में हो, decimal में हो या किसी बिटम में हो उसे compare तो करी सकते हैं ठीक है अब हम आते हैं कि दों में से कौन सा सही है तो मैं आपको अगर आपने class 6 में है ना पढ़ा होगा डीटेल में अच्छे से आपको थोड़ा सभी अगर याद होगा तो मैं आपको number line के साथ महाँ पर समझाया था लासिक्स वाले वीडियोस में बहुत सारी दोमें चैप्र टैन तक कि जब हम 0 से start करते हैं ठीक है ना number line में तो राइट सेट में हमारा plus number चलता है plus one plus two plus three plus four और लेफ्ट सेट में जब हम आते हैं तो minus one minus two minus three इस तरीके चलता है number लाइन में देख है तो जब राइट सेट में बढ़ते है ना तो जीरो से जितना दूर जाएंगे वह नमबर उतना बड़ा का लाएगा यानि कि 4 जो है जबी नीग कि चोटा होते जाएगा यादि झीरों से इतना दूर जाता है माइनस वaking शोटा होते जाता रहा हमारे स्वाच प Calendar R मारओर स्टेटमेंट है यह गलत है अब आते हैं कर से मिलंट 10 detugenảs 6 है जो सम है वो 6 है if one of them is minus 3 then the other is तो उन में से एक जो है minus 3 है तो दूसरा क्या होगा तो इसी तरीके से दो तीन questions I think तो अगर मैं आपको एक कोड़ील में समिला तो बाकी questions को आप solve कर लेंगे जैसे second में भी वही है कि sum of two integer two integer का जो सम है minus 4 है उन में से एक minus 6 है तो दूसरा कौन सा है और 17 में से मुझी तरीकर है कि sum of two integer is 14 दो इंटेजर का जो सम है 14 है और उन में से एक जो है minus 8 है तो दूसरा कितना होगा ठीक है तो इसका मैं एक मैं आपको समझा देता हूं concept के साथ आप से त्रीनों बन जाएंगे तो चलिए मैं आपको question number यह जो माइनस वहला है जिसमें आपको तो सब्सक्राइब हो सकते हैं और माइनस वहला आनिजे वह हो जाता है 10 और उनमें से जो 1 है वह 3 है तो बताइए कि दूसरा नंबर कितना होगा ठीक है यह जिसमें अब आपको तो हमारा 10 आजाए यही कोशन आप से यहां विद्धिया हुआ है कि दो नंबर का सम दिया और एक नंबर दिया हुआ है दूसरा नंबर पाइंड करना है कुशन वर 15 16 17 में तो यहां पर करते क्या है आपने को यह तो पता चल गया कि एंसर कितना होगा 7 होगा तो 3 में 7 8 करेंगे तब ही 10 आएगा ठीक ना यहां कि दूसरा नंबर यहां पर आपने उजाहिर से बात पता चल जाएगा इसली 7 है यह जब माइनस में नंबर आ जाता है यह उल्टा सिधा है इंटेजर में जब नंबर आ जाते हैं माइनस वाले निगेटिव वाले नंबर तो प्रफोड़ से डिफिकल्टी होते हैं या फिर जब बड़े ग्रेटर नंबर दी जाते हैं न फवर डिजिट के तब व्रफोड़ा सा डिफिकल्टी होता है तो यहां पर आपको उगर सिसमझ में आएगा तो आप उसको आसानी से सौर्फ कर लेंगे यसे हमने इस पता लगा लिया कि जो दूसरा नमबर वो 7 है जिना अभी 7 को अपने को find करना पड़े कि इस तरीके साथ आपने find के हो तो हम क्या करेंगे यह दो जो नमबर अपने को दिये हुए रहेंगे उन दोनों को हम आपस में क्या करेंगे तो जाहिर सी बात है माइनस करेंगे तो 10 में माइनस थी करेंगे तो अपने को बता चल जाएगा 7 यानि कि 3 और 7 ही वो दोनों नमबर है जिनको आपस में एड़ करने के बाद हमारे पास 10 आता है यानि कि जो सम दिया है ना उससे एक नंबर को माइनस कर दीजिए जो भी नंब कितना है 6 है तो माइनस 4 में से माइनस कर दीजिया 6 समझ में बात को तो आपका एंसर पता चाल जाएगा कि दूसरा जो नंबर वो कितना है तो यह दिखिया माइनस 4 है हमने माइनस किया कितना 6 माइनस किया तो ठीक सम में से माइनस कर दिया हमनी एक नंबर को तो माइनस और म सब्सक्राइब दूसरा नंबर है वो माइनस टैन है क्लियर इस दाट क्लियर तो हमारा जो ऑफ्सन नंबर यह है वो सही होगा समझ मैं यह बता दूं कि सम आपने क्या दिया हुआ क्या है वो फोटीन और उनमें से एक माइनस एट है तो फोटीन में से माइनस कर दीजिये माइनस एट को सब्सक्राइब कर एक सब्सक्राइब होगा पिछले वीडियो उसको 1A 1B 1C वाले को तो आपके यह सब चीज पता रहेगा अच्छे से मैंनों आपके आपको कॉंसेप्स के साथ ट्रिक्स बताएं है तो मैंनेस और मैंनेस प्लस होता है तो हम यह प्लस एट लिखेंगे समझ में आया तो 14 और प्लस 8 कितना होगा जो इस बताएं तो 22 होगा और यह प्लस में एंसर आगा कि यह बड़ा लो जो नमबर वह प्लस में है इसका हमारा ऑप्सन नमर यह है इसका भी 17 का वह भी सही है तो इस तरीके साथ को फाइंट करना है को सब्सक्राइब करना है अब आते हम क्वेस होता है ठीक है और एक चीज होता है additive identity और एक होता है multiplicative identity तो अगर आप चाहते हैं कि मैं उनका भी detail में आपको समझाओ कि वह क्या चीज होते हैं तो उसके बारे में अगर आपको जाना है तो कमेंट में बताइए कि मुझे मैं एक अलग से वीडियो बना दूँगा उसके उ additive के जगा में multiplicative inverse पूछता माइनस 6 का तो 1 by minus 6 यानि minus में 1 by 6 होता multiplicative inverse ठीक है जिसके additive inverse पूछा है तो additive inverse का just opposite हो जाता है यानि हमसे 6 plus का पूछता तो additive inverse उसका-6 हो जाता है और हमसे multiplicative inverse पूछता है तो वहीडियो नमबर 1 के divide में आ जाता है तो यह तो short trick है इसका detail और क्यू वीडियो बना दोंगा ठीक है तो इसका option number C answer होगा क्योंकि अपने से यहां पर additive inverse पूछा था multiplicative में option B हो जाता अगर multiplicative inverse उसता तब चलिए अब हम लोग next question देख लेते हैं question number 19 में आप अपने पास simplify करने के लिए question दे दिया है और उसका answer पूछा है ठीक है तो यहां पर 15 multiply minus 15 multiply 8 है plus minus 15 multiply 2 है तो यहां पर यहां पर हमेंसा ध्यान दिजिएगा कि यह ने कि आप यह प्लस वाला sign को पहले कर दे हमें से एक bar mask का rule होता है board mask का जिसके बादे मैं मैंने इस तरह के सब्सक्राइब यहां पर पहले नंबर है तो पहले multiply होगा उसके बाद पिर यहां पहले समझा देता हूं यह हमारा question number 19 इसमें देखिए answer निकालने कि यहां को solve करना ही पड़ेगा यहां पर कुछी trick नहीं डालेट आप solve नहीं कर सकते है solve कर ले देते हम 15 का multiply 8 से होगा तो कितना है हमारा answer 158 जा 120 120 लिखेंगे हम एक number minus में है और दूसरा जो हमने मिज़े इस से multiply किया वो प्लस में था माइनस और प्लस क्या हो जाता है माइनस हो जाता है ठीक है मुल्टिप्लाइब में और डिवाइड में आपको समझाए था उसके बाद यहां पर प्लस का साइण तो हम प्लस का साइण लगाएंगे टिक ना जो करना है उसका साइण आपको लगाना पड़ेगा अब हम आते हैं धर 15 टूसरा कीतना होगा 30 होगा तो हम 30 लिखेंगे लेकिन यहां पे बड़े वाले नमबर नहीं देखना आपको यहां पर इस नमबर में 15 मे बंद कर देते हैं एक नंबर को ताकि साइन आपस में ना टक रहे निए तो अधर्वाइज वो गलत सिंटेंस आपका गलत लाइन लखा जाएगा है ना उस लाइन को आपके कट कर दिया जाएगा उसका मांग सापको नहीं दिया जाएगा तो इस तरह के साब ब्रेकेट में क् लगाएं और थर्टी लिग देंगे तो अब यह होगी हमारा 120 माइनस में और 30 भी होगी माइनस में लव्ट साइट जो जो साइन रहता है न वहीं उसका साइन कर लाता है तो मैनस और मैनस क्या होगा यहां पे प्लस होगा वेरी गुड तो 120 और 130 हो जाएगा लेकिन बड़े साइन किसी का है माइनस का है तो यहां पर साइन लग जागा माइनस का इसी को आप हमेशा ध्यान रिखिएगा कि जो रूल है हमारा कि माइनस और माइनस प्लस होता है प्लस और प्लस प्लस होता है ठीक है माइनस और प्लस माइनस माइनस होता है तो जब हम मल्टिप्लाई कर नहीं दो लगाना है लेकिन जब हम लोग ना सब्ट्रेक्षन करते हैं तब हमारे पास जो बड़ा नंबर रहता है उसके ऐगा थी करते हैं तब करते हैं तब तो 20 भी छोटा से नंबर है 12 और 6 का मुल्टिप्लाई करना है तो उसको आप कूछ से इसी तरह कीजिएगा ठीक है मैं 21 वाला कुछिस्टन आपको आपको सौर्फ करके बताता हूं यहां पर थोड़ा सा बड़ा नंबर है यह हमारा कुछिस्टन नंबर है यहां थोड़ा से कि का अपने को माटिप्लाई करना है और इन दुनेगों इखरी का ओसे मतलब नहीं के Po है अग होगा थ्यान जोत है कि वाद में कुछ ? preया हों भीत लिए टकारने माल्म होने करते हैं jeśli अग्रें ही वह फॉर Woo यह हो जगा हमारा 2, 6 और 7 हमारा कितना होगा 13 का 3 कहरी होगा 1, 2 और 1, 3 और 1, 4 यानि 432 होगा जब हम 16 टैम डेवल पड़ेंगे तो और 27 का ही मिल्टिप्लाई करना है 14 से भी तो हम 14 से भी यहीं पर कर लेते हैं 4, 7 हमारा हो जगा 28 का 8 कहरी होगे 2 4, 2 is 8 and 2, 10, 1, 7 is 7, 1, 2 is 2, 8 हो गया, यह 7 हो गया और 2 और 1, 3 हो यानि 378 हो गया समझ में है बाद, अब हम आते हैं यहां पर, कि इन दोनों का जो हम मुल्टिप्लाई करें तो कितना होगा 420, 32 होगा, तो हम वो लिक लेते हैं 432, ठीक है अब यह देखना है कि यह जो एंसर आएगा, वो प्लस में यह माइनस में, तो यहां भी माइनस है और यहां भी माइनस है, तो मैंने आप जैसे लास्ट वीडियो में बताया था मुल्टिप्लाई जब होता है, तो माइनस और माइनस एंसर जो होता है वो प्लस हो जाता है, तो अब प्लस में 42 लिखी है 432 या फिर ऐसी नॉर्मल 432 लिखे बात एक ही है यह भी प्लस में ही है अगर हम माइनस का साइन लगा दें तो हम प्लस का साइन लगा देंगे इधर हमारा 70 27 और 14 का एंसर कितना या 370 आया 328 तो 328 हम लिखेंगे और फिर यहां भी माइनस और माइनस दोनों है तो माइनस माइनस का हो जाएगा प्लस हो जाएगा यानि यह एंसर प्लस में रहाएगा इसमें माइनस का साइन लगाने की जुरत नहीं है जैसे हमारे को 19 में लगाना पड़ा था तो ब्रैकेट बएक यह 810 हमाने एंसर आजाएगा और वह प्लस में आएगा क्योंकि बड़ा नम्र माना प्लस में है तो आप्शन नम्र जो बी है 21 का पॉजिटीव 810 वह इसका एंसर होगा तो आई होगा आपको यह समझ में आगे होगा क्वेशन नम्र 22 अब खुद से ट्राइक ही जो क्लिए रहतो हो विकल्स कॉंसेट इस पावर में रटना नहीं है कि लिए हम चलते हैं क्वेस्टन नम्बर 23 में को समा 23 निटी थे हुआ है था इसम और नम्ब्र नंबर निटी थी निटी थी है इस वान ऑफ दैम इस माइनस 59 दा अधर वन चीज यह जो हमने प्वेशन नम् को दिए है उसमें से एक नंबर को मैंनस करना है तो 93 माइनस 59 दे और आपका एंसर आ जाएगा सख्रम हो न्सली हो जाएगा और ये दोम प्लस ठूक परक्षिन द एक वार्वर आपो अत्सका अधरनाивать pap when can take क्लेंगे चाहा same to same question no.1c की questions का जैसे मैंने आपको समझाया था न वही है और मैंने आपको रूल बताया था dividend is equal to divisor multiply quotient यानि कि जो dividend होता है जिसको हमने को find करना है यह वाला यह dividend का लाता है इसकोल टू डिवीजर multiply quotient यानि कि डिवीजर का और कोषेंट के जो आप multiply कीजिएगा तो आपको डिवाइड़ेंट पता चाहिएगा तो डिवीजर के है मैंनस 18 है और हमारे पास quotient कि है मैंनस 5 है तो 18 सोरी मैंनस 18 और मैंनस 5 को multiply कीजिएगा तो 18 5 जा 90 आजाएगा और माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा यानि प्लस 90 का एंसर आएगा उस वाले फॉर्मूला से मैंने डाइट यहां पर आपको बता दिया अगर आपको थोड़ा समझ में आया होगा तो आप एक्ससरी विडियो को देखेगा आपको डिटियल में समझ में आ जागा वहाँ होँग सारी इस तरीके से क्वेस्टन्स दिए